Hello everyone, welcome to our channel. मैं अतुल तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल में। जैसा कि मैंने आपको पिछले क्लास में ही बताया था कि आज मैं एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूं और वो चैप्टर का नाम है atomic structure. बहुत सारे बुक्स में ये स्ट्रक्चर ऑफ एटम के नाम से भी जाना जाएगा। तो आज जो हम लोग atomic structure के बारे में स्टार्ट करने वाले हैं वो Introduction होगा, सिंपल Introduction. और आज ही में हम लोग थोड़ा सा डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे और discovery of electron के बारे में सीखेंगे, जो कि इस चैप्टर का बेस है। क्योंकि हम लोग ने अभी रिसेंट में ही एटम एंड मॉलिक्यूल्स को खत्म किया है। लास्ट चैप्टर हम लोगों ने एटम एंड मॉलिक्यूल्स किया था। तो एटम मॉलिक्यूल्स कैसे बनते हैं, कैसे फॉर्मूला बनता है, कैसे केमिकल फॉर्मूला बनता है, इन सभी के बारे में बारे में हम लोगों ने जान लिया है। अब एटम्स क्या वो सबसे छोटा पार्टिकल्स है? क्या ये सही है कि atom is the smallest particle, या फिर उससे भी छोटा कुछ होता है? तो उससे छोटा जरूर कुछ होता है। उसी चीजों के बारे में यहाँ पर पढ़ना है। ये एटम का स्ट्रक्चर कैसा होता है, अगर एटम है, कोई भी छोटा चीज है तो उसका कैसा स्ट्रक्चर होगा, अगर उसके अंदर में कुछ चीज है तो वो क्या है और वो कहाँ पर उसका पोजीशन है, इन सभी के बारे में इस चैप्टर में हम लोग को पढ़ना है। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग स्टार्ट करते हैं इसके Introduction से। Introduction वहीं से शुरू होगा जहां से एटम एंड मॉलिक्यूल्स का शुरू हुआ था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जॉन डाल्टन जो एक डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के दाता थे और ब्रिटेन के थे, स्कूल टीचर थे, इसके बारे में मैंने आपको पिछले क्लास में बताया है, पिछले चैप्टर में बताया है। तो डाल्टन्स के अनुसार all matter was composed of a small particle called atom. जितना भी मैटर होता है वो छोटे छोटे पार्टिकल्स से बनता है और उस छोटे पार्टिकल्स का नाम ही एटम होता है। सपोज करो जैसा कि हम लोग का बॉडी का स्मॉलेस्ट चीज क्या है, सेल। सेल को जोड़ जोड़ के टिश्यू बनता है, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गेनिज्म। तो उसी तरह कोई भी चीज अगर बना हुआ है तो वो अगर कोई भी मैटर है वो मैटर किस चीज से बना हुआ है, एटम से। एटम एटम को जोड़ते हैं तो हो सकता है मॉलिक्यूल्स बनता हो, उसके बाद मॉलिक्यूल से कोई एक सब्सटेंस बन जाता हो। ये एटम क्या है, स्मॉलेस्ट यूनिट है, एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल है। तो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल को एटम बोलते हैं, ये जॉन डाल्टन का ऐसा मानना था।
Atom is a Greek word. Atom कहाँ का वर्ड है? ग्रीक वर्ड है। इसका मीनिंग क्या है? इंडिविजिबल। इंडिविजुअल मतलब कि जिसको आप तोड़ ना सके। आप मान लो, सपोज करो कि मेरे पास एक बहुत बड़ा सा एक स्टिक है, उसको मैं बीच से ब्रेक करता हूँ, वो दो भाग में टूट जाता है। अब इसको भी मैं इस दोनों को बीच से ब्रेक कर सकता हूँ, इससे भी कुछ पार्ट्स होगा, उसको भी ब्रेक कर सकता हूँ, उसको भी ब्रेक कर सकता हूँ। एक टाइम ऐसा आएगा कि अब वो ब्रेक नहीं होगा। एक समय ऐसा भी आ जाएगा जब वो ब्रेक होने के लायक नहीं रहेगा। तो वैसे स्थिति में उसी को एटम्स बोला जाता है। ये ग्रीक में ऐसा मानना था। एटम का मतलब था, दो वर्ड से लिया गया है, ए प्लस टर्म। ए का मतलब होता था अल्टीमेट, टर्म का मतलब होता था पार्टिकल्स, और इसका पूरा फॉर्मूला, पूरा अगर मीनिंग देखें तो हो सकता है एटम का मतलब the ultimate particles, मतलब कि जिसको आप डिवाइड नहीं कर सकते हैं, जिसको आप तोड़ नहीं सकते, वैसा पार्टिकल। अब इसके बारे में डाल्टन्स का कुछ थ्योरी था, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के नाम से जो फेमस है, पिछले चैप्टर में भी हम लोगों ने किया था। अब उस थ्योरी को हम लोग एक बार फिर से देखेंगे। Atom is the smallest indivisible part of matter. Indivisible part जिसको आप ब्रेक नहीं कर सकते, which take part in chemical reaction. कोई भी केमिकल रिएक्शन में जो है वो एटम्स ही आ, हिस्सा लेता है। जैसे वाटर बनता है तो वाटर बनाने के लिए हाइड्रोजन चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, तो हाइड्रोजन का एटम ही यहाँ पर होगा। जैसे हाइड्रोजन का ये एटम, ये केमिकल रिएक्शन में हिस्सा ले रहा है तो ये हाइड्रोजन एटम हिस्सा ले रहा है, या ऑक्सीजन का एटम हिस्सा ले रहा है। हाइड्रोजन का फोर एटम, ऑक्सीजन का दो एटम। वो एटम को मिलने से मॉलिक्यूल बनता है और मॉलिक्यूल भी आपस में रिएक्ट कर सकता है। तो सिंपल सा चीज है, smallest indivisible part we take part in chemical reaction. ये केमिकल रिएक्शन में हिस्सा ले रहे हैं तो ये एटम्स हैं। Atoms is neither be created nor be destroy. Atom का जैसे एनर्जी का एक law of conservation of energy है, उसी तरह यहाँ पे एटम्स के बारे में भी बताया गया है कि इसको ना ही आप बना सकते हो ना ही इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हो। तीसरा है atoms of a same element are similar in size, mass and characteristic.
अगर एटम सेम एलिमेंट का हो तो वो सेम साइज का होगा, सेम मास का होगा, सेम कैरेक्टरिस्टिक का होगा। और अगर एटम ऑफ डिफरेंट एलिमेंट, अगर डिफरेंट एलिमेंट का होता है डिफरेंट साइज, डिफरेंट मास और डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक का होगा। बट ये दोनों बातें भी रॉन्ग प्रूफ हो चुकी है। मैंने आपको आइसोटोप और Isobars के बारे में आपको बताया है, आइसोटोन्स भी है। तो क्या होता है Isotopes, इसके बारे में मैंने आपको बताया है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि C six twelve, C six thirteen, C six fourteen carbon के दो और आइसोटोप्स हैं। तो यहाँ पर Atomic number सेम है बट एटॉमिक मास अलग अलग है, मास में डिफरेंसेस आ जा रहे हैं। तो ये आइसोटोप्स कहलाते हैं जो कि इस लॉ को फेल कर रहा है। और अगर डिफरेंट डिफरेंट एटम को ले लें, जैसे आर्गन, पोटेशियम एंड कैल्शियम, यहां पे देखो कि लिखा हुआ है atom of different element have different size, different mass and different characteristic. Atoms of different element, different elements तो लिया गया है, लेकिन डिफरेंट साइज भी होगा, डिफरेंट मास भी होगा। डिफरेंट साइज तो है, डिफरेंट मास नहीं है, सबका मास सिमिलर है। तो ये आइसोटोन्स कहलाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आप ये थ्योरी जो है डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, वो रॉन्ग है। उन्होंने छह या सात थ्योरी दिया था जिसमें मॉडर्न साइंटिस्ट ने उनके सभी थ्योरी को फेल कर दिया। तो चलिए इसके आगे चलते हैं। ऐसा क्या हुआ, ऐसा उन्होंने क्या बोला? उन्होंने बोला था कि atom is the smallest particle. Smallest particle आप कैसे बोल सकते हो किसी चीज को? जब उसका पार्ट ना हो, ठीक है, जब उससे छोटा कोई भी चीज नहीं मिलता है तब वो स्मॉलेस्ट है। सपोज करो कि एक रूम है, छोटा सा रूम है, उसके अंदर में एक चेयर लगा हुआ है, एक टेबल भी लगा हुआ है और कुछ बुक्स रखे हुए हैं। और कोई इंसान बोलता है कि ये रूम दुनिया का सबसे छोटा चीज है, तो क्या वो सही होगा?
नहीं, वो सही नहीं होगा। उस रूम से छोटा तो वो टेबल होगा जो उसके अंदर में है, वो चेयर होगा जो उसके अंदर में है, और वो बुक्स होगा जो उसके अंदर में है। तो इसी तरह एटम्स दुनिया का छोटा पार्टिकल्स नहीं है, क्योंकि एटम्स के अंदर में भी कुछ फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं, Sub Atomic Particles हैं, और उसका नाम है electron, proton एंड neutron. इसके अलावा भी कुछ चीजें पाए जाते हैं जैसे मेसोन, और भी कुछ चीज हैं जो कि इसके अंदर में होते हैं। न्यूक्लियस होता है, Orbit होता है, सेल होता है, सबसेल होता है। तो ये सबसे छोटा चीज कैसे होता है? एटम्स के अंदर में अगर इतने सारे चीज हैं तो वो सबसे छोटा तो बिल्कुल भी नहीं है। ये ऑब्वियसली एटम इन सभी से बड़ा है, तभी एटम्स के अंदर में है। तो मैंने एक चार्ट दिया है जिसमें कि जो एटम्स के अंदर में रहते हैं electron, proton और neutron, उनके बारे में कुछ डिटेल्स हैं। जैसे प्रोटॉन, प्रोटॉन को P plus से डिनोट किया जाता है क्योंकि इसका सिंबल प्लस साइन है, इसका सिंबल जो है वो प्लस में लिखा जाता है। न्यूट्रॉन पर नो चार्ज, इसलिए इस पर कोई भी प्लस या माइनस कुछ नहीं है, जबकि जीरो है। और इलेक्ट्रॉन माइनस चार्ज के लिए जाना जाता है। अगर इसके मास के बारे में बात करें तो प्रोटॉन का मास होता है one point six seven three into ten to the power minus twenty seven and neutron का वेट भी उसी के ऑलमोस्ट इक्वल होता है one point six seven five into ten to the power twenty minus twenty seven. Electron का वेट जो होता है वो बहुत कम होता है, जैसे कि nine point one zero nine into ten to the power minus thirty one K G, इतना छोटा मास होता है इलेक्ट्रॉन का। अगर रिलेटिव मास लिया जाए, अगर उसके बदले में मास लिया जाए तो इसके बदले में वन लिखा जाएगा, न्यूट्रॉन के लिए भी वन लिखा जाएगा, जबकि इलेक्ट्रॉन के लिए zero point zero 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 double five लिखा जाएगा। जबकि चार्ज के लिए प्लस वन, प्रोटॉन के लिए, न्यूट्रॉन के लिए जीरो और इलेक्ट्रॉन के लिए माइनस वन लिखा जाता है। अगर आप इन लोग के रेशियो को निकालोगे तो वन बाय इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के रिलेटिव मास के रेशियो को निकालोगे तो आपको कुछ ऐसा रिजल्ट देखने को मिल सकता है।
ऑलमोस्ट अठारह सौ का डिफरेंस आता है। मतलब यह है कि इलेक्ट्रॉन के वेट से लगभग अठारह सौ गुना ज्यादा वेट होता है प्रोटॉन का। तो इस तरह से हम लोग समझ सकते हैं। अब इसके डिस्कवरर के बारे में भी जान लो। प्रोटॉन के डिस्कवरर है गोल्डस्टीन, न्यूट्रॉन के डिस्कवरर है जेम्स चैडविक, electron के discoverer James Thomson J J Thomson का नाम जाना जाता है। लेकिन जब आप इसके बारे में अभी डिटेल से जानोगे तो आपको पूरी तरीके से समझ में आएगा कि जे जे थॉम्सन ने क्या किया था और अदर साइंटिस्ट ने क्या किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट होता है हम लोग का चैप्टर का मेन पार्ट, atomic structure. तो एटम्स के दो पार्ट होते हैं, first one is nucleus and second one is outer part. Suppose करो ये एक एटम है, एटम का सेंटर में न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर में भी कुछ पार्ट्स होते हैं और न्यूक्लियस के बाहर जो होते हैं जो कि सेल बोला जाता है जिसको, उसको हम लोग आउटर पार्ट बोल सकते हैं, इसको आउटर पार्ट बोल सकते हैं। अब न्यूक्लियस क्या है इसके बारे में जानते हैं। The size of nucleus of atom is very small in which neutrons and proton are present, so the almost entire mass of atom is situated in nucleus. Proton and neutron present in nucleus are collectively termed as nucleus. अब देखो न्यूक्लियस में क्या क्या रहता है प्रेजेंट, प्रोटॉन भी रहता है और न्यूट्रॉन भी रहता है, ये दोनों कलेक्टिवली प्रेजेंट रहता है। Proton and neutron present in the nuclear and collectively termed as nucleus. ये दोनों को जोड़ के अगर हम लोग देखें तो उसको न्यूक्लियस बोला जाता है। सेंटर में ये सब रहते हैं। Number of neutrons is called mass number of element. Size of nucleus is the atom is ten to the power minus fifteen meter. Size बहुत छोटा होता है।
very small in size, and number of neutron is called mass number of element. अगर किसी में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन इलेवन है तो मास नंबर जो होगा वो number of neutron plus number of proton होगा। एक्चुअली ये मास नंबर में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन के साथ साथ नंबर ऑफ प्रोटॉन को भी जोड़ा जाता है। अगर हाइड्रोजन का वेट एक जगह पर वन ग्राम है और हाइड्रोजन का एक जगह वेट टू है, तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि atomic mass equals to P plus N. तो यहाँ पे प्रोटॉन वन है, न्यूट्रॉन नहीं है, तो इसका मास वन का वन है। अगर यहाँ पे A plus N है तो यहाँ पे इसका रिजल्ट टू क्यों है? क्योंकि प्रोटॉन भी एक है और न्यूट्रॉन भी एक है। न्यूट्रॉन यहाँ एब्सेंट था, इसी वजह से इसका मास जो है वो सिर्फ वन है और यहाँ पे न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, इसी के वजह से यहाँ पे इसका मास टू है। तो ये है न्यूक्लियस। मास नंबर को दिखाने के लिए मास नंबर को डिनोट किया जाता है ए से, number of proton in a nucleus plus number of neutrons. अब देखो एग्जांपल के तौर पर नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का number of proton seven, number of neutron seven. तो अगर N का मास निकालना हो, A of N equals to number of proton plus number of neutron, means seven plus seven equals to fourteen. Outer part, in outer part electrons move around the nucleus in fixed orbit. These orbit are called energy level. जो आउटर पार्ट कहलाता है, ये तो न्यूक्लियस का बात था। मैंने जैसे कि आपको शुरू में बताया कि किसी भी एटम का दो पार्ट है, एक न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के बाहर जो भी पार्ट होता है वो आउटर पार्ट होता है। आउटर पार्ट से क्या होता है, इसमें इलेक्ट्रॉन मूव करता है और वो इलेक्ट्रॉन इसलिए मूव करता है, वो सेंटर के चारों ओर घूमते रहना चाहता है।
वो एनर्जी लेवल उसमें उसका बढ़ जाता है, इसकी वजह से वो रोटेट करते रहता है, करते रहता है, करते रहता है। अब आ जाता है discovery of electron पर, जिसको कैथोड रे के नाम से फेमस किया गया है। In eighteen fifty-nine Julius Plucker started the study of conduction of electricity through gases at low pressure in a discharge tube. When a high voltage of ten thousand volt or more was impressed across the electrode, some sort of invisible rays move from the negative electrode to the positive electrode. Since the negative electrode is reflected to as cathode, this ray will called cathode ray. अब जूलियस प्लकर जो है इलेक्ट्रिसिटी के बारे में, गैस के बारे में, लो प्रेशर पे कैसे काम करता है, इन सभी के बारे में समझ रही थी, इन सब के बारे में जानकारी ले रहे थे। तो उन्होंने बताया कि टेन थाउजेंड वोल्ट या उससे ज्यादा वोल्ट का एनर्जी आप ले सकते हो। तो some sort of individual ray moved from the negative electrode, तो कुछ पार्ट्स जो होता है वो नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ चला जाता है to the positive electrode. Negative तरह नेगेटिव इलेक्ट्रोड से पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ एक रेज जाता है। Since the negative electrode is referred to as cathode, negative character negative electrode को ही कैथोड पर रखा गया, they rays were called cathode ray. अब इसी को कैथोड रे के नाम से जाना जाता है। अब इसका प्रॉपर्टी क्या है? These ray travel in straight line. ये हमेशा सीधी लाइन चलाती है, जैसे कि सनलाइट्स बनाते हैं, ये हमेशा सीधी लाइन बनाती है with very high velocity ranging from one hundred seven to one hundred nine meter, sorry ten to the power seven to ten to the power nine meter per second. यहाँ जो चल लाइट का स्पीड होता है, इस रे का स्पीड होता है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो स्पीड होता है three into ten to the power eight meter per second light की, उसके थोड़ा नजदीक, उससे हो सकता है थोड़ा कम ही, बस उसी की इतना। इसके आगे a shadow of metallic object placed on the path of cast is well opposite to the cathode. Metallic object जब भी प्लेस करना चाहिए तो उसको अपोजिट साइड, कैथोड के अपोजिट साइड रखना चाहिए। Cathode ray cause green fluorescence on glass surface. The glass surface on which the cathode rays strike show a colored sign. Cathode ray जो है Green fluorescence on glass surface, glass surface में वो ग्रीन पट्टी बोल सकते हो या ग्रीन लेयर चढ़ाया। On which the cathode ray sticks show a coloured sign. अब वहां से कैथोड रेज जब निकलता है उसके बीच में उसको दिखाया जाता है तो उसका साइन दिखाने को बोला जाता है। Cathode ray consist of cathode ray consist of matter particles and possess energy by the virtue of their mass and velocity. Cathode ray set a paddle wheel into motion when it is placed in the earth of these rays. This is due to the impact of the particle to the cathode ray on a blade on the paddle wheel. अब देखो यह है कैथोड रे, ये कैथोड है। अब इसमें एक एनोड है, दूसरा कैथोड है। जब इसमें करंट दिया गया तो चार्ज एक जगह से निकला और दूसरी तरफ जाने के लिए अब कंप्लीटली तैयार हो गया। जब ये एनोड पर जाके टकराता है तो देखो ग्रीन ग्लो होता है। इसका मतलब ये है कि हर एलिमेंट अपना अपना कुछ ना कुछ कलर बना सकता है। Air at very low pressure, यहाँ पर प्रेशर जो है वो बहुत ज्यादा कम कर दिया गया है ताकि वो आसानी से काम कर सके। अगर वो नॉर्मल टेम्परेचर पर रहेगा तो वो गैसियस स्टेट में चला जाएगा। अब ये रे क्या क्या बोलता है, these ray are deflected by the electric or magnetic field when the rays are passed between two electrically charged plate. These are deflected towards the positively charged plate. It shows that the cathode ray carry negative charge. These particles carrying negative charge. These particles carrying negative charge were called negatrium by Thomson. The name negatrium was changed electron by Strong. अब क्या है, यह इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ऐसा होता है। दो इलेक्ट्रिकल चार्ज प्लेट्स, एक चार्ज प्लेट्स है, एक ये चार्ज प्लेट्स है। There are deflected towards the positively charged plate. Positively charged plates जो है It shows that the cathode ray carry negative charge. These particles carrying negative charge, these particles carrying negative charge were called again negatron. जैसा कि आप देख रहे हो, यहाँ से रे निकल रहा है, वैक्यूम में जा रहा है, और एक इमेज ये भी बताए हैं जो कि आप देख सकते हो, यहाँ पे ग्रीन ग्लो कर रहा है और हमेशा ऐसा ही होता है। These ray product heat energy where they collide with matter. It so the cathode ray passes kinetic energy which convert into heat energy when stopped by matter. अब क्या है कि ये हीट देता है, अगर हीट देने से किसी का फायदा होता है, इसमें काइनेटिक एनर्जी का पता चलता है, ये बहुत ही अच्छी बात है। These rays affected the photographic plate. Photographic plate जो भी होता है, these ray affected the photographic plate. तो फोटोग्राफी करने के जो प्लेट यूज होता है उसको भी ये डिस्टर्ब करता है। Cathode ray can retarded the thin foil of solid material. Cathode ray जो होता है वो पेनिट्रेट करता है, कोई भी सॉलिड का मटेरियल ले लो, उसका छोटा सा फॉइल बना लो तो पेनिट्रेट होता है। Cathode ray can ionize the gaseous through which they pass. Cathode ray जो भी होता है वो आयनाइज्ड हो जाता है, आयन में कन्वर्ट हो जाता है, जो उनके पास होता है वो छोटे को दे दिया जाता है। मींस cathode ray जो है गैसियस फॉर्म में आने के बाद आयनाइज्ड हो जाता है, जिससे वो पास होता है। आज के क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे एनोड रे के बारे में। तब तक के लिए thank you.